मैं डॉक्टर राकेश कुमार त्रिपाथी और हम आज सीखने वाले हैं मॉडुलस आफ अ कॉम्पलेक्स नंबर जैडिज इकल टू ए प्लस आई बी और इससे रिलेटेड कुछ तो देखे जैडिज इकल टूऑ प्लस आई पि क्या चीज है तो जैडिज इकल टूऑ अ प्लस आई बी इस & Bis अ कॉम्पलेक्स नंबर और अगर इसको हम आर्गन जिसमें यह रियल एक्सेश है और यह एक्सेश ऐमैजिनरी एक्सिस है और ए प्लस आई बी यहां पर आएगा, A यह होगा, real axis पे, B होगा, imaginary axis पे, माल लेकि यह point पी है, तो यह हो जाएगा, Z is equal to A plus IB, और यह है, आपका O, O से O इसमें pole कहते हैं, जिसको आप origin कहते हैं, यहाँ पे pole कहते हैं, उसको OP, O से लेकिए P जो distance है, this distance is known as mod Z, यह mod Z अब मौड जेट ओपी है और ओपी को हम पाइथोगोरस से निकाल पाएंगे तो आप देखें पाइथोगोरस लगा देतें इसमें तो यह जाएगा रूट आफ ए स्क्वेर प्लस बी स्क्वेर यह है मौड जेट फर एक्जामपल अब कुछ एक्जामपल देखें जेट इस इकोल टू आपके पास है माल लीजे जेट बन एक नंबर है तो प्लस त्री आए तो मौड आफ जेट बन होगा अंडर रूट आफ टू स्क्वेर प्लस त्री स्क्वेर तो वैल्यू आईगी आपकी रूट थर्टीन प्लस माइनस नहीं अली प्लस because distance it is distance which cannot be negative second Z2 अगर आपके पास है 3 माइनस 4 आए तो आप इसको पहले इसा लिख लए 3 प्लस माइनस 4 आए Z2 का मौडूलस मौड आप Z2 इसी तरह की चीज़ को आप वहाँ पिछली क्लासेस में absolute value कहते है absolute value mod of Z2 will be 3 square plus minus 4 square which is 3 square is 9 minus 4 whole square is 16 9 plus 16 25 and square root of 25 5 हो गया तो आप एक और बात देखें की mod में आई नहीं है it does not contain i it is not equal to what it is not equal to a square plus IB square this is not true this is equal to root of a square plus b square third example Z3 is minus 6 minus 8i therefore mod of Z3 will be is case my mod of Z3 yoga square root of minus 6 whole square plus minus 8 whole square minus 6 square is 36 minus 8 whole square 64 36 plus 64 hundred or hundred का square root 10 तो इसका modulus आगया है हमारे पास 10 अब और नंबर्स देखते हैं अगला example देखें आप Z4 is equal to अगर minus 3 है तो इसे complete कर देते हैं minus 3 plus 0 i लिख के और फिर इसका हम mod निकालते हैं mod of Z4 is equal to minus 3 whole square plus 0 square minus 3 whole square is 9 square root of 9 is 3 therefore it is 3 plus 3 number is negative but its mod modulus is positive इसी तरह से आप निकाल सकते हैं नंबर है मान लीजे आपका 4 i तो आपका mod आएगा 4 अगला case अगर एक नंबर आपके पास है minus 7 i इसका भी modulus निकालके देखिए आप और मुझे लिखिए कि बराबर आ रहा है कि नहीं आ रहा है 7 आएगा तो इस तरीके से mod हम निकाल सकते हैं अब mod की कुछ properties हैं तो उन properties में से जो सबसे important properties हैं एक दो है कि mod of Z1 into Z2 is equal to mod of Z1 into mod of Z2 mod of Z1 upon Z2 is equal to mod of Z1 upon mod of Z2 where Z2 is not equal to 0 plus 0 है mod of Z to the power M is equal to mod Z whole to the power M यह कुछ basic properties है जो ध्यान रखना है कुछ इस तरह की भी है mod of Z1 plus Z2 is smaller or equal to mod of Z1 plus mod of Z2 तो आप अपने comments लिखिए आप अपनी problems लिखिए अगर आप चाते हैं इन properties का हम proof करें तो आप मुझे लिखिए तो अगले बार हम इनका proof भी करेंगे अब हम कुछ आगे के questions discuss करते हैं जो इससे related हैं जो modulus पर based questions हैं तो एक बहुत important question है मैं आपसे share करता हूँ उसमें कुछ prove करना है जो इसी से related है और बहुत ultimate problem है examination में वो बार बार पूछते हैं teachers के choice हैं आपके teachers भी उसे बहुत पसंद करते होंगे उस question को तो अगला question है हमारा जिसका proof हम लिखने जा रहे हैं अब वो थोड़ा exclusive question है उसकी number हम अलग कर देते हैं वो question इस तरह से if z is equal to x plus i y and omega is equal to 1 minus i z upon z minus 1 then prove that बहुत ही exclusive question और एक number problem mod of omega is equal to 1 implies z is purely real purely real number यह हमें प्रूव करना है तो दोस्तों बने रही है मेरे साथ चैनल को अभी तक अपने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया तो लाइक करें सब्सक्राइब करें दोस्तों के साथ शेयर करें उनको भी फायदा दें आप भी देखें देखें अब इसका solution है हमें दिया है गिवन बिल्कुल सिस्टेमेटिक प्रूव और आप मुझे हमेशा सिस्टेमेटिक अप्रोच के लिए याद रखोगे जेड इसिकोल टू एक्स प्लस आईवाए और नेक्स कंडीशन दिये ओमेगा इस इकोल टू जेड अप्लस आईजड अपॉन जेड माइनस वान और क्या दिया है आगे कि mod of omega is 1 तो पहले हम इसकी value रख देते हैं 1 minus i times z का value है x plus i y upon z का value है x plus i y minus 1 और अगली condition है we have what do we have let us see क्या है हमारे पास हमारे पास है mod of omega is equal to 1 therefore mod of omega इसका mod इसका इसका थोड़ा simplify भी कर ले time is precious minus i x और यह हो जाएगा आपका minus i square y upon इसको पास पास लिख लेते real real together x minus 1 plus i y is equal to 1 यह और यह एक ही चीज़े देखलें आप implies इसमें देखिए i square is what i square is minus 1 minus minus plus 1 plus y together real real together imaginary separate real real together imaginary separate यह देखिए अब हमने क्या पढ़ा अब हमने पढ़ा है कि उपर वाले का mod अलग और नीचे वाले का mod अलग हो जाएगा तो वही property फिल लगाएंगे यहापे बीना किसी को बोले क्योंकि अब आपको वो property आ चुकी है direct आप इसको मौहमत बेजिए पहले mod separate करिए जरूरी है यह आपके teachers mind करेंगे वर ना 1 plus y minus i x upon mod of x minus 1 plus i y is equal to 1 कौन सी property लगाई है दोस्तों यहाँ जरूर से coat करिए आपको याद आ गई कि यही property है बिलकुल सही और यही अब आप इसको उदर भेज सकते हैं तो अगर आप इसको उदर भेजेगे तो आपका यह हो जाएगा 1 plus y minus i x is equal to x minus 1 plus i y अब mod की definition क्या definition under root of under root of under root of under root of बोलो बोलो देखो real का square plus imaginary का square पर imaginary के coefficient का square इधर x minus 1 square plus y square i का square नहीं squaring both sides अब आप squaring कर दें squaring करेंगे तो यह हट जाएगा x यह y plus 1 whole square plus x square is equal to x minus 1 square plus y square अब इसको open कर दें open करेंगे y square plus 2y plus 1 plus x square is equal to x square minus 2x plus 1 plus y square अब देखिए y square y square cancel x square x square cancel और direction देखिए आप इससे इसको तो ऐसे ऐसे इसको इससे ऐसे 1 1 ऐसे ऐसे अब देखिए minus sorry यहाँ पर क्या गया y square y square cancel 1 plus y square cancel 1 minus z minus i x plus i y x minus y यह this implies 2y is equal to minus 2x 2y plus 2x is equal to 0 this implies y is equal to minus x y is equal to minus x तो y की value minus x है y की value मैं minus x अगर यहाँ पर डाल दूँ तो यह तो कुछ अलग type की problem बन गया x minus 1 plus i y wait for a while don't worry we together will work 1 minus i z x plus i y x minus 1 minus oh I am extremely sorry question should be like this this should be x my z minus i so if it is z minus i then here it is minus and there will be change now what change will be there let us see x plus don't mind y minus 1 actually printing mistake was there in my notes so I wrote the question I copied the question wrongly x plus i y minus 1 so it is like this and otherwise there is no change at all and here it is x plus i times y minus 1 x plus i times y minus 1 x square plus y minus 1 square therefore this right side will be changed so let us see x square plus y square minus 2y plus 1 again x square x square get cancelled y square y square cancelled minus 2y plus 1 1 1 cancelled minus 2y transfer this minus 2y on left hand side so it becomes 4y 4y is equal to 0 which implies y equal to 0 and therefore z is equal to what z is x plus i y which will become x plus 0y is equal to x therefore z is equal to x implies z is purely real z is purely real number so in this way we have proved this that z is purely real number दोस्तों आप मेरे साथ बने रहे हम आगे के वीडियो में आगे कुछ नए नए और कुछ अच्चे सवाल करेंगे तब तक के लिए आपको गुड़ लग मेरे चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें और दोस्तों के साथ शेर करें